हेलो एवरीवन, आज हम रिव्यू करने वाले हैं LKG के मंथ एट की। LKG के वाइज अगर हम गिने तो मंथ होता है एट और अगर हम टर्म वाइज गिने तो ये होता है टर्म थ्री का सेकेंड मंथ। फर्स्ट जो मंथ था उसमें डे ट्वेल्व तक कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट जो मंथ स्टार्ट होता है उसमें आता है डे थर्टीन से। तो डे थर्टीन में फर्स्ट एक्टिविटी के लिए हमें चाहिए था एक्टिविटी का बैग। इसके अंदर अभी चल रहा है कम्युनिटी जो भी हेल्पर्स होते हैं उनके बारे में सिखा रहे हैं। तो आज दो कम्युनिटी हेल्पर्स के बारे में सिखाया था, एक था फार्मर और दूसरा था पुलिसमैन। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए था इंग्लिश की एक्टिविटी बुक। अभी जो भी वर्ड फैमिली सिखा रहे हैं उसके बारे में ही सारी एक्टिविटी इसमें सिखाई गई थी, जैसे कि अन है, अग हो गया, यू जी, यू एन और ए टी और रैट वैट, जैसे भी जैसे वर्ड फैमिली के जो भी वर्ड बनते हैं तो उसके हिसाब से थोड़ी बहुत ये भी एक्सरसाइज थी तो वो बच्चों को कराई गई थी। तो इसी के साथ हमारा डे थर्टीन ओवर। नेक्स्ट आता है डे फोर्टीन। इसमें एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे फोर्टीन का एक्टिविटी बैग। इसके अंदर ये इस तरह से अरेंज करना था, हमें पैटर्न बनाने थे, जैसे कि फर्स्ट में अगर ए आता है तो बी आएगा, तो फिर वापस ए आएगा, फिर बी आएगा। इस तरह से जो पैटर्न बनते हैं ना, ये पिक्चर के बाद ये पिक्चर आएगी, तो उस तरह से पैटर्न बताए गए थे। और अभी जो कम्युनिटी हेल्पर सिखा रहे थे वो था डॉक्टर और एक था फायरमैन, तो उसके रिलेटेड ये सारी पिक्चर्स थी। तो इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद क्या आएगा, इस तरह से पैटर्न भी सीख रहे थे बच्चे और फायरमैन और डॉक्टर क्या यूज़ करते वो भी ये बच्चे सीख रहे थे। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए थी हमें मैथ की एक्टिविटी बुक और इसमें ये एक्सरसाइज करने के लिए थी। और इसी के साथ हमारा डे फोर्टीन ओवर। नेक्स्ट आता है डे फिफ्टीन। इसमें एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे फिफ्टीन का बैग और इसके अंदर आज जो कम्युनिटी हेल्पर थे वो थे टीचर, पुलिसमैन और फायरमैन। तो उसके रिलेटेड ये सारे पजल दे रखी थी, वो बच्चों को इस तरह से मिक्स करनी थी और फिर जमानी थी। तो इससे बच्चे समझ जाते हैं कि फायरमैन क्या यूज़ करता है, पुलिसमैन क्या यूज़ करता है और टीचर क्या यूज़ करता है। और इसी के साथ हमारा डे फिफ्टीन ओवर। नेक्स्ट आता है डे सिक्सटीन। इसमें फर्स्ट एक्टिविटी में थी story book up in the sky. Next activity के लिए चाहिए था हमें डे सिक्सटीन का एक्टिविटी बैग। इसके अंदर इस तरह से पूरा बना के दे रखा था, ऐसे सर्कल सर्कल घूम रहा था आराम से ये। तो ऊपर जो थी पिक्चर्स थी, नीचे इसके रिलेटेड सारे अल्फ़ाबेट्स दे रखे थे। तो जो भी पिक्चर्स जैसे आती है, जैसे हमने रेड पे स्टॉप किया तो अब हमें आर ए टी रेड ऐसे तीनों अलग अलग इस तरह से अल्फ़ाबेट जोड़ने हैं और फिर उस वर्ड को कंप्लीट करना है। तो ये थोड़ी सी एक इंटरेस्टिंग टाइप की पजल थी, इससे बच्चे इंटरेस्ट से कर भी रहे थे और इससे अच्छे से सीख भी रहे थे। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए थी हमें इंग्लिश एक्टिविटी बुक और अभी जो वर्ड फैमिली चल रही है उसी के अकॉर्डिंग इसमें भी सारी एक्सरसाइज दे रखी थी। और इसी के साथ हमारा डे सिक्सटीन ओवर। नेक्स्ट आता है डे सेवनटीन। फर्स्ट एक्टिविटी में हमें बच्चों से रेनबो बनवाना था, तो एक वाइट कलर का प्लेन पेपर ले लिया था, उसके ऊपर बच्चों से ये ऐसे रेनबो बना के और फिर कलर करवाना था। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए था डे सेवनटीन का एक्टिविटी बैग। तो इसमें इस तरह से हमें कुछ कार्डबोर्ड दे रखे थे, मतलब इस तरह से बॉक्सेस बनाने थे। इसके बाद ऐसे चार्ट पेपर दे रखा था, उसके ऊपर स्पेस दे रखे थे, तो उसके ऊपर हमें इन बॉक्स को रखना था। इसके बाद साइड में पिक्चर्स दे रखी है कि ब्लू कलर की बर्ड, येलो कलर की बर्ड, ग्रीन कलर की बर्ड, वो कितनी है, तो यहाँ से हमें अपने हिसाब से अरेंज करके रख के और फिर काउंट करके और फिर लिखनी थी।
नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें मैथ एक्टिविटी बुक। तो यहाँ पे हमें काउंट करना था, जितने नंबर ऊपर दे रखे हैं उतनी ही पिक्चर को हमें कलर करना है। और इसी के साथ हमारा डे 17 ओवर। नेक्स्ट आता है डे 18। तो इसमें एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे 18 का एक्टिविटी बैग। इसके अंदर दो पजल दे रखी थी, एक नाइट पजल थी और एक डे पजल थी। तो उसको हमें सिर्फ अरेंज करके रखना था। इस तरह से लंबी पूरी पजल थी तो बच्चों को ये समझ में आ जाता है कि डे में क्या होता है और नाइट में क्या होता है। और इसी के साथ हमारा डे 18 ओवर। नेक्स्ट आता है डे 19। इसमें फर्स्ट एक्टिविटी में क्या करना था, एक व्हाइट कलर का प्लेन पेपर रहना था, उसके ऊपर हमें अच्छे से कलर करना था। इसके बाद हमें ऐसे ब्रश दे रखा था, उसकी हेल्प लेनी थी, व्हाइट कलर लेना था और इस तरह से स्टार बनाने थे। और फिर बच्चों की फिंगर टिप की हेल्प से अच्छे से एक राउंड करके मून बनाना था। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए थी हमें स्टोरी बुक और आज की स्टोरी थी how do I reach the moon. Next जो एक्टिविटी थी वो रिपीट एक्टिविटी थी जो हम प्रीवियसली किसी डे में कर चुके थे। तो आज हमें क्या करना था, थ्री वर्ड जो थे वो पहले कर चुके थे और लेफ्ट जो बच रहे थे वो आज करने थे। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए थी हमें इंग्लिश एक्टिविटी बुक और जो भी वर्ड फैमिली चल रही थी उसी के रिलेटेड आज की भी एक्टिविटी हमें करनी थी। और इसी के साथ हमारा डे नाइनटीन ओवर। नेक्स्ट आता है डे ट्वेंटी। इसमें एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे ट्वेंटी का एक्टिविटी बैग। इसके अंदर ऐसे चार्ट पेपर दे रखे थे और बॉक्स बनाने थे। तो यहाँ जो भी शेप दे रखा है उसके अकॉर्डिंग उसके ऊपर बॉक्स रखने थे। इसके बाद जितने भी स्टार यहाँ पे जो से कलर के दे रखे हैं, जो भी लिख रखा है उसी कलर को काउंट करके और हमें राइटिंग करनी थी। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए थे हमें मैथ एक्टिविटी बुक। इसमें दो एक्टिविटी करनी थी। फर्स्ट में काउंट एंड मैच करना था, जितने भी यहाँ पे ये पिक्चर्स दे रखे उसको काउंट करके मैच करना था। और नेक्स्ट जो था इसमें फिल इन द ब्लैंक्स था, जो नंबर मिसिंग है वो हमें लिखना था। और इसी के साथ हमारा डे ट्वेंटी ओवर। नेक्स्ट आता है डे ट्वेंटी वन। इसमें जो एक्टिविटी थी वो रिपीट एक्टिविटी थी, जो हमने डे एटीन में डे और नाइट की पजल करी थी उसी को हमें फिर से रिपीट करना था। और इसी के साथ हमारा डे ट्वेंटी वन ओवर। नेक्स्ट आता है डे ट्वेंटी टू। डे ट्वेंटी टू में जो फर्स्ट एक्टिविटी थी वो थी story book, sleepy sleepy winter name से ये स्टोरी थी। नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे ट्वेंटी टू का एक्टिविटी बैग। अब इसमें स्टार्ट कर देता सीजन के बारे में सिखाना। तो फर्स्ट इसमें सिखा रहे थे रेनी सीजन के बारे में। तो इसमें क्या इस तरह से एक पजल बना के दे रखी थी जिसमें एक तरफ पिक्चर थी वो कंप्लीट हो रही थी और दूसरी तरफ जो भी ये वर्ड फैमिली चल रही है उसके रिलेटेड जो भी वर्ड थे वो कंप्लीट हो रहे थे। तो इससे क्या हो रहा था, बच्चे पजल भी बनाना सीख रहे थे, पिक्चर्स भी कंप्लीट करना सीख रहे थे और साथ ही साथ जितने भी ये वर्ड फैमिली चल रही है उसके रिलेटेड वर्ड भी सीख रहे थे। और इसी के साथ हमारा डे 22 ओवर। नेक्स्ट आता है डे 23। इसमें एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे 23 का एक्टिविटी बैग। इसके अंदर देखिए इस तरह से क्लाउड बना रखा था। तो हमें क्या करना था कि हमारे पास वाटर ड्रॉपलेट्स दे रखे थे तो वो सारे इसके अंदर हमें डाल देने थे। इसके बाद क्या करना था, जैसे ये चार्ट पेपर दे रखा था उसके ऊपर नंबर दे रखे थे तो हमें क्लाउड को अच्छे से हिलाना था। तो जो भी नंबर नीचे गिरता है, यानी कि जो भी वाटर ड्रॉपलेट नीचे गिरता है तो उसके ऊपर जो नंबर दे रखा होता है तो उसको उसी तरीके से उसी सीक्वेंस में इस चार्ट पेपर के ऊपर अरेंज करना था। तो ये बहुत ही एक फन एक्टिविटी थी।
नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए चाहिए थे हमें मैथ एक्टिविटी बुक। इसके अंदर क्या करना था, ये पिक्चर दे रखा था, जो भी पैटर्न कंप्लीट होता है ना, इस पिक्चर के बाद ये पिक्चर आनी चाहिए, तो वो उसको हमें सर्कल करना था। और इसी के साथ हमारा डे 23 ओवर। नेक्स्ट आता है डे 24। इसमें एक्टिविटी के लिए चाहिए था हमें डे 24 का एक्टिविटी बैग। इसके अंदर एक पजल दे रखी थी, ये पजल थी समर सीजन के रिलेटेड। तो एक तरफ बीच बना रखा था, एक तरफ गार्डन बना रखा था, तो बीच और गार्डन से रिलेटेड इसमें पिक्चर्स दे रखी थी, वो हमें बच्चों से इसमें इंसर्ट करवानी थी। और इसी के साथ हमारा डे 24 भी ओवर। और इसी के साथ हमारा LKG का मंथ 8 भी ओवर। अब LKG का ओनली वन मंथ ही बचा है जो है मंथ 9। और Flinto class के रिलेटेड जितनी भी वीडियोस हैं वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो बस ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thanks for watching.